हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Info Govt Jobs पर। तो दोस्तों यहाँ पर नेवी ट्रेडमैन भर्ती को लेकर बड़ा अपडेट यहाँ पर आ गया है। गुड न्यूज़ है सभी इस कैंडिडेट के लिए, चाहे वो सेलेक्टेड कैंडिडेट हो या फिर जो वेटिंग लिस्ट का वेट कर रहे हैं, चाहे वो कैंडिडेट हो, सभी के लिए अच्छी खबर है। और नई भर्ती को लेकर भी यहाँ पर हम बात करेंगे, ज्वाइनिंग कब तक होगा उस पर भी हम बात करेंगे। ईस्टर्न नेवल कमांड जो आपकी थी उसके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल को लेकर यहाँ पर बड़ा अपडेट यहाँ पर आ गया है। तो स्टार्ट करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आगे की हर प्रकार की जेन्युइन अपडेट यहाँ पर आपको सबसे पहले दी जाएगी। तो दोस्तों 7 अप्रैल की डेट में आपके यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपका जो लेटर है वो डिस्पैच हो गए थे। ईस्टर्न नेवल कमांड विशाखापट्टनम में जो आपका है जिनका कमांड था, और सबसे ज़्यादा वैकेंसी जो ग्यारह सौ उनसठ में से बहुत सारी वैकेंसी है वो विशाखापट्टनम से थी। मैक्सिमम कैंडिडेटों का यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हुआ था, तो हर किसी के मन में यही डाउट था कि हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगा। और दूसरा जो डाउट था वो ये था कि कुछ कैंडिडेटों के द्वारा ये अफवाहें फैल फैलाई जा रही थी कि इस भर्ती के ऊपर केस लग गया है, इसीलिए यहाँ पर ईस्टर्न कमांड के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हो रहे हैं। अलग-अलग तरह की अफवाहें हैं वो आ रही थी सामने, तो उन सबको भी यहाँ पर वो सभी भी खारिज हो गई। आपकी जो अपडेट है वो 7 अप्रैल से यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए लेटर निकले हैं और जो कैंडिडेट को प्राप्त हुआ है वो यहाँ पर आज यहाँ पर प्राप्त हुआ है, और किस डेट को यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मेडिकल करवाना है वो भी इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो दोस्तों लेटर के लिए जो आपका लेटर आ रहे हैं वो इस प्रकार से आ रहे हैं, ऊपर आपकी डिटेल्स है मेंशन है, और यहाँ पर आप देखोगे तो call letter for attending pre appointment formalities for the post of tradesman mate. तो यानी कि जो आपकी अपॉइंटमेंट से पहले जो फॉर्मेलिटीज़ होती हैं उसके लिए आपका सेलेक्ट आपका एक कॉल लेटर है। और इसमें आप देखोगे तो आपकी जो Indian Navy Tradesman 2021 यहाँ पर देख सकते हो, जिनका एग्जाम यहाँ पर आपका जो रोजगार समाचार पत्र में आया था फरवरी 2021 में नोटिफिकेशन। अब दोस्तों यहाँ पर जो आपका है नेवी ट्रेडमैन मेट के लिए यहाँ पर सिलेक्टेड हो आप, इसके अंदर ये बताया गया है जो एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद में आपको यहाँ पर command civil personnel officer CCPO के पास यहाँ पर जाना है, हेडक्वार्टर ईस्टर्न नेवल कमांड आपका जो है विशाखापट्टनम में, वहाँ पर आपको उपस्थित होना है 17 मई 2022 को। यानी कि 17 मई से आपके हो सकता है एक दो दिन पहले से भी स्टार्ट हो, पर 17 मई से यहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो स्टार्ट होने वाले हैं ईस्टर्न कमांड के, जो कि 10-15 दिन जो भी यहाँ पर उनके द्वारा शेड्यूल किए होंगे उस हिसाब से वो चलेंगे। तो यानी कि मई में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मई और जून में सभी का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और आपका जो मेडिकल है वो पूरा हो जाएगा। जो मैं आपको बता रहा था कि जुलाई से पहले पहले कैंडिडेटों को ज्वाइनिंग मिल जाना चाहिए जिससे आपको बेनिफिट होंगे, पर दोस्तों उसके चांसेस तो कम ही लग रहे हैं जिस हिसाब से यहाँ पर ये आपका डिले चल रहा है कि जून तक ये प्रोसीजर होगा, उसके बाद में अपॉइंटमेंट में हो सकता है आपको जुलाई तक वेट करना पड़े। तो नीचे यहाँ पर इसमें बताया गया आपका 2 सेट है वो जीरोक्स कॉपी आपको लेके जाना है, और आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है, जिसमें आपको कॉपीज ऑफ आपकी जो योग्यताएँ हैं जैसे कि दसवीं आईटीआई वगैरह है वो यहाँ पर आईटीआई मार्कशीट और सर्टिफिकेट लेके जाने हैं। इसके बाद में आपके ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस से किसी से हो तो आपका जो यहाँ पर ऑर्डर नंबर इन्होंने बताया इस हिसाब से आपका बना हुआ, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के जॉब के अंदर जो चलते हैं वो यहाँ पर होने चाहिए। और इसके बाद में आपका जो आठ पासपोर्ट साइज फ़ोटो, आठ number of passport size photo मंगाई गई है। Copy of discharge certificate if you belong to ex serviceman, यानी कि डिस्चार्ज सर्टिफिकेट अगर एक्स सर्विसमैन है तो डिस्चार्ज सर्टिफिकेट होना चाहिए, आधार कार्ड, पैन कार्ड यहाँ पर हो, होना चाहिए आपके पास। और इसके लिए यहाँ पर आपका जो है वो नीचे और भी कुछ मेंशन्स किए गए हैं कि मेडिकल फॉर्मेट और जो आपका स्टेशन फॉर्म है वो यहाँ पर आपको लेकर जाना है। अब स्टेशन फॉर्म कैसे भरना है इसको लेकर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, मेरे चैनल के अंदर प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपको नेवी ट्रेडमैन मेट के नाम से, उसके अंदर आपको ये वीडियोस मिल जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर जो मेडिकल अथॉरिटी के द्वारा आपका मेडिकल सर्टिफिकेट है वो बना होना चाहिए, जो कि आपका सिविल सर्जन या डिस्ट्रिक्ट मेडिकल, मेडिकल ऑफिसर के द्वारा, यानी कि डीएमओ के द्वारा या फिर सिविल सर्जन कोई है तो उनके द्वारा बना होना चाहिए, विद दो फोटोकॉपी के साथ आपको लेके जाना है। इसके बाद में आपका यहाँ पर आपका जो एसडीएम वगैरह के जो आपके दो गजटेड ऑफिसर्स के जो स्टेशन फॉर्म में सिग्नेचर होते हैं वो यहाँ पर लेकर जाने हैं। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं इसमें। इसके बाद में अगर कोई जैसे कोई बंदा है वो गवर्नमेंट सर्वेंट है और उसने फॉर्म भरा है और वो और वो इसको ज्वाइन करना चाहता है तो उनको यहाँ पर एनओसी लेकर जाना होगा अपने जो भी डिपार्टमेंट में वो पहले जॉब कर रहे हैं, या तो वहाँ से उनको आपका जो है वो एनओसी बनता है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, यानी कि उस विभाग को कोई उस पर आपत्ति नहीं है कि आप कहीं पे काम कर रहे हो या कहीं पे ज्वाइन कर रहे हो। इसके बाद में यहाँ पर वही छठे नंबर पर बताया गया है कि आपको सत्रह मई को उपस्थित होना है विशाखापट्टनम के अंदर। और सातवें पॉइंट में यहाँ पर बताया गया है कि आपको यहाँ पर तैयार रहना है सर्वाइव करने के लिए इंडिया के अंदर जो आपकी नवल यूनिट, किसी भी नवल यूनिट के अंदर आपको दिया जा सकता है within eastern naval command. Eastern naval command के अंदर कोई भी आपकी जो नवल यूनिट है, चाहे वो अंडमान निकोबार में हो या फिर कहीं और को हो, तो आपको वहाँ पे जॉब करने के लिए तैयार रहना है, ये यहाँ पर बताया गया है। इसके बाद में अगर हम बात करें तो आपका जो आगे का है चार से पाँच दिन इसमें बताए गए हैं। एक आइडिया हो सकता है एक दो दिन में आपका हो जाए, हो सकता है आपको पाँच से ज़्यादा दिन भी लग जाए। तो इतना आपको अपने साथ सामान जो भी है आपका कपड़े वपड़े लेके जाने हैं, व्यवस्था आपको करनी है, कितना दिन रुकना पड़ सकता है इसके अंदर ये बताया गया है। और इसके आगे इसमें यहाँ पर आपका आईडी प्रूफ वगैरह आपको लेकर जाना है, क्योंकि इसके बिना आपको वहाँ पर प्रवेश नहीं मिलेगा। कोविड नाइन्टीन की जो यहाँ पर आपकी इंस्ट्रक्शंस हैं वो आपको फॉलो करनी है, जो गाइडलाइंस है सरकार के द्वारा वो आपको फॉलो करनी है। तो ये सारे कुछ इंस्ट्रक्शन इसके अंदर यहाँ पर आए हैं और साथ में जो डॉक्यूमेंट्स आए हैं वो आपको बनवा के और भर के लेके जाने हैं। तो मेडिकल फॉर्मेट में आपको दिखा देता हूँ किस प्रकार से यहाँ पर आ रहा है कैंडिडेट के पास।
तो ये दोस्तों आपके पास मेडिकल एग्जामिनेशन के तौर पे यहाँ पर ये इस प्रकार से एक फॉर्मेट आ रहा है on admission to government service in terms of article 49 of civil service आपकी जो रूल्स हैं सिविल सर्विस के अंदर जो मेडिकल मांगते हैं उसके हिसाब से यहाँ पर मेडिकल आपको बनवाना है और इसके अंदर आपको बेसिकली आपकी डिटेल्स भरनी है और यहाँ पर नीचे डॉक्टर के, आपके मेडिकल ऑफिसर के साइन करवाने हैं, नीचे आपको अपना सिग्नेचर या थंब इंप्रेशन है वो लगाना है। तो ये यहाँ पर बताया गया है। तो ये इस प्रकार से आपको बनवा के लेके जाना है। अब दोस्तों तो बेसिकली जो बात है वो बाकी कैंडिडेट की वो हम कर लेते हैं जिन्होंने इतनी देर तक वीडियो देखा है। तो बात करें, अगर मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इंतज़ार वेटिंग वालों को भी था, क्योंकि जब तक ज्वाइनिंग प्रोसीजर सभी कमांड्स का पूरा नहीं होगा, क्योंकि कौन कौन कैंडिडेट ज्वाइन कर रहा है, कौन कौन कैंडिडेट एब्सेंट कर रहा है, कौन कैंडिडेट मेडिकल में अनफिट हो रहा है, जब तक ये पूरा नहीं हो जाएगा क्लियर तब तक वेटिंग लिस्ट आपकी नहीं आने वाली है। अगर नॉर्मली अगर हम देखें जो प्रोसीजर जिस हिसाब से आपका चल रहा है, तो आपका जो वेटिंग लिस्ट है वो इस साल के यहाँ पर आपका सितंबर अक्टूबर के हो सकता है उसके अराउंड या फिर उसके बाद में ही आपकी जारी हो। अगर बात करें अगर हम नई वैकेंसी की, तो दोस्तों नई वैकेंसी इस साल तो आपकी आने की संभावनाएं बहुत कम है, पर 2023 के स्टार्टिंग में जैसे कि यहाँ पर नोटिफिकेशन आते हैं इनके, 2019 की जो वैकेंसी आई थी वो आपकी फरवरी मार्च में ही आपकी निकल कर आई थी, और जो 2021 की वैकेंसी आई वो भी फरवरी मार्च में ही आई है। तो पूरी संभावनाएं आपकी बनती हैं कि 2023 की जो वैकेंसी आने वाली है बड़ी बड़े पदों पर, वो आपकी यहाँ पर फरवरी मार्च तक आ सकती है। तो उस हिसाब से अपनी प्रिपरेशन करते रहे। बाकी दोस्तों और भी वैकेंसीज आ रही हैं काफ़ी, अपनी तैयारी बनाए रखें। बाकी जो भी आपके रिगार्डिंग अपडेट्स रहते हैं वो मैं लेकर आता रहता हूँ। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।